हिंदू धर्म में गति और कर्म के अनुसार मरने वाले लोगों का विभाजन किया जाता है, ऐसा कहा जाता है। और शुरू से भी यही मान्यता रही है कि जैसे जैसे कर्म होंगे, उसकी गति भी उसी तरह की ही होती है। भूत, प्रेत, पिशाच, कुष्मांडा, बेताल और क्षेत्रपाल उक्त सभी के उपभाग होते हैं। आयुर्वेद के अनुसार 18 प्रकार के प्रेत होते हैं, जिसमें भूत सबसे शुरुआती पद है। या फिर यह कहे कि जब कोई आम व्यक्ति जब मरता है, तब वे सबसे पहले भूत ही बनता है। इसी तरह जब कोई स्त्री मरती है तो उसे अलग नाम से जाना जाता है। माना गया है कि प्रसूता स्त्री या नवयुवती जब मरती है तो वो चुड़ैल बन जाती है, और जब कोई कुंवारी कन्या मरती है तो उसे देवी कहते हैं। जो स्त्री बुरे कर्मों वाली होती है उसे डायन या डाकिनी कहते हैं। इन सभी की उत्पत्ति अपने पाप और व्यभिचार से, अकाल मृत्यु से या फिर श्राद्ध न होने से होती है। भूत, प्रेत, पिशाच, कुष्मांडा, ब्रह्म राक्षस, बेताल और क्षेत्रफल सभी को यम के अधीन रहना होता है। वही अर्यमा को पितरों का अधिपति कहा गया है, जो चंद्रमंडल में रहते हैं। उक्त सभी के उपभाग भी होते हैं। पितृपक्ष में हिंदू अपने पितरों का तर्पण करते हैं। इससे सिद्ध होता है कि पितरों का अस्तित्व आत्मा अथवा भूत प्रेत के रूप में होता है। garudpurran में भूत पिशाच इत्यादि के विषयों में विस्तृत वर्णन मिलता है। श्रीमद् भागवत गीता पुराण में धुंधकारी के प्रेत बन जाने का वर्णन आता है। हालांकि स्त्री और पुरुष एक शारीरिक विभाजन है तथा आत्मिक तौर पर कोई स्त्री और पुरुष नहीं होता, लेकिन जिसके चित्त की दशा जैसी होती है उसे वैसे ही योनि प्राप्त होती है। यदि कोई आत्मा स्त्री बनकर रही है तो वह खुद को अनंत काल तक स्त्री ही महसूस करते हुए अन्य योनियां धारण करेंगी। भूत, पिशाच इत्यादि इन्हीं सबको कुपित वायु के नाम से भी जाना जाता है, जो हमारे आसपास ही वायु में विचरते रहते हैं। ऐसा माना जाता है कि प्रेत बाधा से पीड़ित व्यक्ति की पहचान उसके स्वभाव एवं क्रिया में आए बदलाव से की जाती है। वही पिशाच पीड़ा से प्रभावित व्यक्ति सदा खराब काम करना, नाली का पानी पीना, दूषित भोजन करना, कटुवचन कहना और सदा गंदा आचरण ही स्थापित करता है और उसके शरीर से हमेशा बदबू आती है और वह एकांत चाहता है, इससे वह कमजोर होता है। प्रेत पीड़ा से पीड़ित व्यक्ति चिल्लाता और दर दर भागता रहता है। वह किसी का कहना नहीं सुनता। वह हर समय बुरा बोलता रहता है। वह खाता पीता नहीं है और जोर जोर से श्वास लेता रहता है। ऐसी ही एक कुपित वायु का नाम है शाकिनी। वैसे तो इन्हें माँ काली की गणिका भी कहा जाता है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति शाकिनी पीड़ा से गुजर रहा है, जिसमें कि शाकिनी से ज्यादातर महिलाएं ही पीड़ित रहती हैं, ऐसी महिला को पूरे बदन में दर्द बना रहता है, उसकी आंखों में भी दर्द रहता है, वह अक्सर बेहोश भी हो जाती है। काटते रहना, रोना और चिल्लाना उसकी आदत बन जाती है।
चुड़ैल पीड़ा से ज़्यादातर किसी भी महिला को ही लगती है। ऐसी महिला यदि शाकाहारी भी है तो मांस खाने लग जाएगी। मैं काम बोलता है लेकिन मुस्कुराती रहती है। ऐसी महिला कब क्या कर देगी, कोई भरोसा नहीं रहता। वही यक्ष से पीड़ित व्यक्ति लाल रंग में रुचि लेने लगता है। उसकी आवाज़ धीमी और चाल तेज हो जाती। में ज़्यादातर आंखों से इशारे से बात करता है। इसकी आंखें तांबे जैसी गोल दिखने लगती हैं। ब्रह्म राक्षस पीड़ा। जब किसी व्यक्ति को ब्रह्म राक्षस लग जाता है तो ऐसा व्यक्ति बहुत ही शक्तिशाली बन जाता है। वह हमेशा खामोश रहकर अनुशासन में जीवन यापन करता है। इसे ही जिन कहते हैं। यह बहुत सारा खाना खाते हैं और एक घंटा तक एक जैसी अवस्था में बैठे या खड़े रहते हैं, जिनसे ग्रस्त व्यक्ति का जीवन सामान्य होता है। ये घर के सभी सदस्यों को परेशान भी करते हैं, बस अपनी ही मस्ती में मस्त रहते हैं, जिनको भी किसी शरीर से निकालना अत्यंत कठिन होता है। धन्यवाद।